Most Welcome to Mukesh Mehta, Anand Academy Channel पर आप सब का Today we discuss आज जो है HBSC भीवानी जो है प्लस टू का रिजल्ट जारी करेगा और HBSC 10th ओपन का रिजल्ट भी जारी होगा और प्लस टू का भी हो सकता है संभावना है आज पूरी HBSC भीवानी जो है प्लस टू का रिजल्ट जारी करेगा रेगलर का और 10th ओपन का रिजल्ट भी जारी करेगा तो आपको ये न्यूस पहले दे रहे हैं तो आप प्लीज इस वीडियो को शेर कर दीजी अपने फ्रैंड्स को ताकि वो रिजल्ट देख पाएं जल्दी से शेर कर दीजी इस वीडियो को और जो इस चैनल पर हैं नए हैं वो प्लीज चैनल को सब्क्राइब कर लीजी और वीडियो को लाइक कर लीजी और रज़र्ट देखने के लिए डिस्क्रप्शन में वीडियो के डिस्क्रप्शन की में लिंक में लेगा वहां से आप result देख सकते हो तो link में आप जाकर देख सकते हो या फिर आप google में चले जाएं तो वो देखी कैसे जाओगे को google में जाते ही आप यहाँ search करोगे bseh तो bseh .org .in board of school education से search कर लेना इस तरह आएगा तो वहाँ click करोगे तो इस तरह की site खुल कर आएगी फिर exam result आएगा वहाँ click कर लेंगी और यहाँ एक net की problems अभी आपको अजी आप आप देख सकते हो यहाँ net show result show हो जाएगा क्योंकि मैंने open नहीं किया हो था result यह site पे इस तरह दिखाई देगा आपको exam result तो click करोगे exam result पे करना एंटर पे नहीं exam result पे और वहाँ पर select course तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है secondary examination secondary means यहाँ 10th का result है और senior secondary आएगा plus 2 का open का भी इस तरह ही आएगा लिखा हुगा open तो आप इस तरह क्लिक करोगे और फिर उसके बाद अपना कोई भी row number जो आप डाल दो जैसे यह डाल दिया मैंने एक row number और यह submit कर दिया तो row number डालने के बाद जो आप submit करने के बाद आप result देख सकते हुए है net slow है थोड़ा हो सकता है time लग जाए इसमें तो इस तरह से कुछ दिखाई देगा आपको तो result show हो जाएगा हाँ हो सकता है कि यह जो 10th की site पे दोबारा result अप्लोड हो रहा हो तो नहीं दिखाई दे रहा हो हो सकता है 10th का result भी दोबारा अप्लोड हो आप दोबारा भी अपने marks देख सकते हो तो revise result में अच्छे marks आ सकते हैं सुनने में आ रहा है कि दोबारा result बोड जारी करेगा तो आप प्लीज इस वीडियो को share कर दीजी thanks for watching this video please सभी इस वीडियो को share कर दीजी